हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके साथ तन्वी सूद। आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मैं आज आपके लिए लेकर आई हूं एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किसका? जी हां, Ashutosh Kaushik जी का, जिन्होंने रोडीज जैसे शो में अपनी जान लगा दी थी और विनर भी बने थे। साथ ही साथ वो बिग बॉस सीजन टू के विनर भी रह चुके हैं। हम यहाँ पर आशुतोष जी से काफ़ी सारे सवाल पूछने वाले हैं। सबसे पहले तो welcome to our channel.
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने आज बुलाया और बिग बॉस के बारे में बात करने के लिए आपने इस लायक समझा कि मैं बिग बॉस के बारे में आपसे बात कर सके, उसके लिए धन्यवाद।
बिल्कुल आशुतोष जी, सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे, आप बिग बॉस तेरह फॉलो भी कर रहे हैं या नहीं?
मैं फॉलो नहीं कर रहा हूँ, मैं बिग बॉस तेरह के साथ साथ चल रहा हूँ, तो फॉलो करना हो तो उसके पीछे पड़ा हूँ, पीछे नहीं पड़ा हूँ। बिग बॉस तेरह को घर पर जाता हूँ तो घर वाले हमेशा देखते हैं, मतलब पूरे एडिक्ट हैं घर वाले बिग बॉस के, बिग बॉस के। तो जब मैं पहुँचता हूँ तो टाइम भी ऐसा है दस साढ़े दस तक मैं घर पहुँच जाता हूँ, तो मैं ना चाहते हुए भी देख लेता हूँ और अब मुझे भी इंटरेस्ट आ रहा है देखने में, तो मैं थोड़ा मिस करता हूँ कि मैंने पिछले एपिसोड मिस किए, लेकिन बहुत अच्छा चल रहा है बिग बॉस।
हम्म। अगर हम बात करें आपके फेवरेट कंटेस्टेंट की, अगर आपको कौन अभी तक सबसे बेस्ट लग रहा है?
देखिए, फेवरेट में एक क्राइटेरिया मैं अगर मानूंगा कि जो जायज़ हो, जो सच्चा हो, उस हिसाब से अगर फेवरेट कहूँ तो सिद्धार्थ में एक वो झलक लगती है। मैं कहीं ना कहीं खुद को भी देखता हूँ कि यार सिद्धार्थ बात जैसी भी करता है लेकिन बात जायज़ करता है।
बिल्कुल आशुतोष जी, आप इस घर में रह चुके हो, बिग बॉस सीजन टू के आप विनर रह चुके हो और हमने देखा है कि किस तरीके से एग्रेशन जो होता है और गुस्सा आ जाता है बात बात पर और बहुत सारी चीज़ें होती हैं क्योंकि आप फैमिली से अलग होते हैं, वहाँ ना टीवी होता है ना आपके पास मोबाइल फ़ोन होता है, तो आपको क्या लगता है जिस तरीके के Siddharth Shukla भी एग्रेशन उनको बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो ऐसा आपने भी ऑब्वियसली एक्सपीरियंस किया होगा?
हाँ, सिद्धार्थ को गुस्सा आता है, अपना वो टेम्पर लूज़ कर बैठता है, लेकिन जो घर की एक घर के नियम है कि भाई आप किसी को हाथ नहीं लगा सकते, वहाँ वो रुक जाता है।
हम्म।
और मैं देखता हूँ आसिम जो है लड़का आसिम, वो इरिटेट करने में तो कमी नहीं वो मतलब कोई कमी नहीं छोड़ता।
हम्म। हाँ, पोक करते नजर आते।
और आ, सच बताऊं तो हम भी जब उसको टीवी पे देखते हैं तो हम भी एक बार को इरिटेट हो जाते हैं। मैंने कहा कि तो बहुत ही ज़्यादा कर रहा है, शो के लिए कर रहा है या वो नेचुरल आदमी है।
हम्म।
मुझे तो लगता है वो नेचुरल ऐसा है, क्योंकि आप उस शो में आप फेक नहीं कर सकते।
हम्म।
तो अगर नेचुरल है तो वाकई में ही सच में बड़ा इरिटेटिंग है, क्योंकि उसको पता है कि हाँ मेरे ऊपर कोई हाथ नहीं उठा सकता, और ये बात सबको पता है कि हाथ नहीं उठा सकता तो मैं इरिटेट और ज़्यादा करूं।
एक्चुअली हम्म। हम्म।
करने को दूसरा भी कर सकता है क्योंकि उसको भी ये नियम पता है, लेकिन दूसरा इसलिए नहीं करता है इस काम को क्योंकि दूसरे की वो नेचर नहीं है। आसिम की वो नेचर है कि इरिटेट करना, और शो को प्लस पॉइंट ये मिल गया कि वो अपना इरिटेट लेवल उसने इतना बढ़ा दिया है कि उससे ऑडियंस तक इरिटेट होती है।
हम्म। अगर हम बात करें सिडनाज की जोड़ी की, Siddharth Shukla और Shehnaz की, तो आपको कैसी लगती है?
Siddharth Shukla और Shehnaz की जोड़ी एक ऐसी है, मैं तो कहूँगा बाप बेटे वाली, बेटी वाली जोड़ी है। मतलब सिद्धार्थ काफ़ी मैच्योर है, एज में भी Shehnaz से काफ़ी बड़ा है और Shehnaz बच्ची है, और या तो उस जोड़ी को सिद्धार्थ इस तरह समझे, उस तरह फॉलो करे तो ठीक, वरना सिद्धार्थ को उससे भी इरिटेशन होगी।
हम्म।
लेकिन दूसरे आदमी को भी अगर Shehnaz की तरफ से हम देखें, Shehnaz भी ये देखेगी कि पहले तो मुझे इस आदमी से प्यार मिल रहा था, एक लगाव मिल रहा था, और अब गैप मिल रहा है, तो उसमें भी इरिटेशन बढ़ेगी।
हम्म। एक्चुअली। हम्म।
तो इसमें मैं गलती सिद्धार्थ की मानूंगा, या तो भैया उसको अपने इतने करीब ना आने देता, और जब करीब आने दिया तो उसको बनाए रखता।
हम्म।
अब लास्ट के दिनों में तो उससे दूर हो रहा है, तो तू इस जोड़ी को संभाल नहीं पाया। Shehnaz तो पहले ही नहीं संभाल पाई थी, लेकिन तूने ही संभाली थी, लेकिन एंड ऑफ the day तू भी आके थक गया या जो भी हुआ आया हार मान ली।
हम्म।
तो इसमें Shehnaz की गलती नहीं मानूंगा, वो आज भी सेम है, सिद्धार्थ में चेंज आया।
लेकिन अगर जनता की बात करें तो कुछ लोग कह रहे हैं कि सिडनाज जो है, जो नाम दिया गया है वो अब फेक नाज हो चुका है, तो आपका इस पर क्या कहना है?
नहीं, फेक नाज नहीं है, वो आज भी वही हरकतें कर रही है।
हम्म।
अब इधर से निकली दूसरी जगह जाके बैठ गई, उसे तो दिन भर बातें करनी है, अपने आप को अटेंशन लेनी है, जो वो नेचुरल दिख रहा है। तो अगर सिद्धार्थ से नहीं मिली वो दूसरे के पास जाके बैठ गई, लेकिन सिद्धार्थ को उसे रोकना चाहिए था अपनी बातों से।
हम्म।
वो उसको देखो, ऐसा होता है अगर कोई पंद्रह या सोलह या सत्रह या अठारह साल या बालिग कहूँगा, बालिग कोई बच्चा या लड़की है या लड़का है और सामने चालीस साल का एक आदमी हो, तो चालीस साल के आदमी को पता होता है कि मैं उसको अपनी बातों में कन्विंस कर लूँगा।
हम्म।
तो वो जा रही थी तो सिद्धार्थ को कन्विंस करके वापस बुला लेना चाहिए था, लेकिन सिद्धार्थ ने ऐसा नहीं किया। वो थक चुका है, मतलब कि भाई Shehnaz तेरे आगे हाथ जोड़ दिए तो उससे मैं भी थक चुका। तो Shehnaz सेम है, सिर्फ ग्रुप चेंज है।
हम्म। अगर हम आसिम सिद्धार्थ की बात करें, जो स्टार्टिंग में करण अर्जुन की जोड़ी कही जाती थी, जय वीरू का टैग मिला था दोनों को, और इवन की ऑडियंस भी काफ़ी पसंद करती थी इन दोनों की दोस्ती को, लेकिन अब दुश्मनी होगी इन दोनों की।
हम्म देखो यहाँ यहाँ फिर सिद्धार्थ की गलती है। सिद्धार्थ ने आसिम को जो आपने कहा करण अर्जुन, आ, मतलब एक बड़ा भाई और छोटे भाई वाली वो थी, तो उसमें भी सिद्धार्थ फिर बड़ा ही भाई था।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो जब सिद्धार्थ को पता था कि भैया जब ये मेरे लिए बोलता है और सामने वाले को इरिटेट करके उसकी हालत खराब कर देता है, तो अगर मैं इससे कल को अलग होता हूँ तो मेरी भी यही हालत करेगा।
हम्म।
तो उसको वो रिलेशन बना के रखना था, इनको अपने साथ लेके चलते रहना था, ताकि आज ये नौबत ना आती कि सिद्धार्थ के ऊपर ही वो चढ़ के आता है। वो वो भी आएगा, वो आगे भी आएगा, लेकिन सिद्धार्थ पहले उनके साथ, अरे कई दिन महीने तुम एक साथ रह चुके थे, तुम एक दूसरे को समझ चुके थे, तो तुमसे वो डिसीजन लेने में गलती हुई कि मुझे आज जो सुनना पड़ रहा है Shehnaz से या आसिम से, और ये तुम सुनना, तुम्हारी वजह से सुनना पड़ रहा है, तुम चाहते इसको कंट्रोल कर सकते, इस डैमेज को कंट्रोल कर लेते, रात को बैठ के बात कर लेते, चलो भाई है गले मिलके ख़त्म करते, आज इतना ना सुनना पड़ता भाई तुझे सिद्धार्थ।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो तुम्हारी कमी है ये भी।
अगर हम बात करें कि बहुत सारी ऐसे स्टार्टिंग से बातें हो रही हैं कि जो Siddharth Shukla है उनको लेकर शो बहुत ज़्यादा बायस्ड है, कहीं ना कहीं ये भी खबरें आई कि जो कलर्स टीवी की क्रिएटिव हेड है मनीषा, वो उनकी गर्लफ्रेंड है सिद्धार्थ की, इसलिए उनको इतना सपोर्ट मिल रहा है। तो ऐसा कुछ आपको क्या कहना है इस पर?
नहीं देखो, एज ए दर्शक मैं बताऊंगा, सिद्धार्थ से मैं एक बार हम क्रिकेट मैच खेलने गए थे, तो पार्लियामेंट्री बोर्ड और बॉम्बे टाउन के मतलब हम इंडस्ट्री के लोग थे, तो हम सब क्रिकेट मैच खेल रहे थे, तो सिद्धार्थ से मेरी एक या दो मुलाकात है। लेकिन बिग बॉस में जब हम उसको देखते हैं, वो लड़का बात तो जायज़ करता है, तो जो जायज़ बात करता है उसको तवज्जो जब मिलती है बिग बॉस से या Salman Khan से, तो बाकी लोगों को ऐसा लगता है कि यार ये तो इसका फेवर ले रहे हैं।
हम्म। तो कलर्स का दामाद भी कह दिया उनको तो अब।
अब जब मुझे बिग बॉस के घर में घर में सच्चा आदमी होने का अवार्ड मिला तो बहुत को लगी कि भाई इसको क्यों मिल रहा है, लेकिन सिद्धार्थ भी जायज़ बात करता है, ऐसा नहीं है, बात जायज़ करता है।
हम्म। अगर हम आपसे बात करें टॉप फोर में आप किसको देखते हो?
टॉप फोर में देखो, जैसे आपने जोड़ी की बात की, एक जोड़ी आप मैं बताता हूँ, ये जो पारस और माहिरा, हाँ पारस और माहिरा की जोड़ी है, ये कैसी भी है, लेकिन ये शुरू से अब तक एक है।
हम्म। पारस माहिरा, हाँ, माहिरा, या। हम्म। हम्म।
इनमें कितने झगड़े होते हैं, हर घर में झगड़े होते हैं, चार बर्तन होंगे आवाज़ करेंगे, सीधा सा कंसेप्ट है। लेकिन ये आज तक अलग नहीं हुए। माहिरा की मम्मी आके बोल गई, पारस की मम्मी आके बोल गई, दुनिया ने बोल लिया, बिग बॉस ने बोल लिया, कि सबने बोल लिया, और ये लेकिन अलग नहीं हुए।
हम्म। हाँ।
तो इनमें एक ये तो बाउंडिंग है जो हमें बिग बॉस के थ्रू देखने को मिल रही है कि भाई ये कितने ही बोल के आए गए चले गए, लेकिन ये अलग नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
और कुछ लोगों को लगता है इनमें प्यार है, कुछ लोगों को लगता है दोस्ती है। हमें भी एज ए दर्शक देखने में लगता है कि इन दोनों में प्यार है।
हम्म।
और जैसे माहिरा ने एक बार बीच में बोला कि तूने आज तक मुझे कहा नहीं कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़ दूंगा।
हाँ।
भाई जब लड़की इतना कह रही है तो भैया कह दे और छोड़ दे, वो मतलब वो प्यार ही है उसका।
बिल्कुल, मैं इसी सवाल पर आने वाली थी आशुतोष जी कि देखा हमने ऑब्वियसली सबको पता है Paras Chhabra की बाहर गर्लफ्रेंड है आकांक्षा पुरी, जो कि मॉडल और एक्ट्रेस हैं। उन्होंने काफ़ी सारी बातें ऐसे खुलासे भी किए, इंटरव्यू भी उनके बहुत सारे हमें देखने को मिले जिसमें उन्होंने कहा है कि पारस ने मेरे साथ कमिटमेंट कर रखी है, हम काफ़ी साल से रिलेशनशिप में हैं।
तो पारस पारस कोई Salman Khan थोड़ी है, कमिटमेंट करके तोड़ नहीं सकता। और आकांक्षा पुरी को ये ये देखना चाहिए, वो बैठा वहाँ अंदर हलवे खा रहा है अब, तो पूरी तो घर पे ही रह गई और वो भाई वहाँ हलवे अपने हलवे के मज़े ले रहा है। और खुला बोलता है कि मैं कितनी बार बोल चुका हूँ उस लड़की को, कितनी बार बोल चुका हूँ, अब ये मुझे गिफ्ट भेजे जाए या कुछ भी करे।
हाँ, एक्चुअली, हम्म। हम्म।
और वैसे उसको यूज़ नहीं करने चाहिए, वापस भेजने का उसके बाद ऑप्शन है, लेकिन वो भी बाटा कंपनी है, पारस भी वो यूज़ भी कर रहा है और बोल भी रहा है।
हाँ, हम्म। <laughs>
कहना है उसका, उसकी, उसके उससे मुझे समझ में आता है कि भैया मैं मिसयूज़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उसको भी वापस वो गिफ्ट वापस भेज देने चाहिए थे। और आकांक्षा पूरी अब अपनी तुम्हारी पूरी तल गई है वहाँ पे, और समझो बात को, वो खुद क्लियर, इतना क्लियर बोलने के बाद मैं नहीं मानता वो लड़का लाइफ में तुम्हें रिस्पेक्ट देगा। तो मेरी तो एडवाइस यही है कि भाई छोड़ दो पीछे आप तो।
अगर हम रश्मि देसाई की बात करें, टीवी की लाडली बहू रश्मि देसाई, उनकी आपको गेम प्लान कैसी लग रही है, किस तरीके से खेल रही हैं वो?
हम्म एक्चुअल रश्मि देसाई का एक्चुअल कलर कलर्स पे सामने आया।
हम्म।
आज तक टीवी में एक्टिंग दिखी या उनके फैमिली में जो भी हुआ वो हमें नहीं पता, लेकिन Rashmi Desai as a participate मुझे, या मैं कहूँ मैं अपनी बात हटा देता हूँ, घर वालों को भी देखता हूँ, मम्मी या सिस्टर्स बैठी होती हैं, मैं उनको भी देखता हूँ, तो रश्मि देसाई उनको भी पसंद नहीं आती क्योंकि करेक्टर दिख जाता है। ये बिग बॉस का घर है, आप अपने कलर्स जो हैं छुपा नहीं सकते। तो रश्मि देसाई के कई बार कलर्स दिख चुके हैं और हमें तो रश्मि देसाई पसंद नहीं आई।
अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन विनर बनने के लायक है तो आपको क्या लगता है कौन विनर बनेगा?
वही कलर्स का दामाद, हमें तो एज ए दर्शक वही लगता है कि भाई कलर्स का दामाद जो टैग दे दिया गया है, सच में वो कलर्स का इस शो का विनर मतलब दामाद बनने लायक है, क्योंकि लड़का जायज़ है, जायज़ बात करता है और जायज़ बात पे अड़ भी जाता है, तो उस वो डिज़र्व करता है कलर्स का इस दा, मतलब लड़कों में देखूं या लड़कियों में देखूं, कलर्स का दामाद बनने लायक तो वही है।
आशुतोष जी, आगे हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी Aarti Singh की भी, क्योंकि हमने सबकी बातें कर ली। Aarti Singh जो कृष्णा अभिषेक की बहन है।
आरती देखो सुनो, आरती की तो मैं हाथ जोड़ के बड़ा कहूँगा, आरती तुम्हारी हिम्मत है, तुमने इस शो के अंदर अपने आप को आज तक इस्टेब्लिश किया हुआ है। कहीं कुछ होता है तुम वहाँ खड़ी मिलती हो, पहुँच जाती हो, सब चीज़ होती है, और जहाँ तुम्हारी ज़रूरत भी नहीं है, मतलब कहीं आपकी ज़रूरत ना हो और आपने अपने आप को वहाँ इस्टेब्लिश कर लिया, तो आरती को ये सल्यूट है कि आरती का किसी से कोई झगड़ा नहीं है, किसी से प्यार नहीं है, किसी से बात नहीं है, किसी से चित नहीं है, लेकिन उसके बाद भी आरती अपना बेस्ट दे रही है।
हम्म।
तो आरती तुम, मैं कहूँगा गेम खेलने में तुम सबसे अच्छा गेम खेल रहे हो, क्योंकि हर जगह नोटिस होती हो।
बिल्कुल। अगर हम बात करें कि हाल ही में ऐसी खबरें आ रही हैं कि टिकट टू फिनाले टास्क होगा और रोहित शेट्टी घर के अंदर आएंगे और टिकट टू फिनाले होगा, तो आपको क्या लगता है टिकट टू फिनाले किसको मिलना चाहिए?
देखो टिकट टू फिनाले में ये कहते नहीं वो रामलाल नाई जो सबकी खबर रखता है, आरती वो तो बिल्कुल जाएगी, सिद्धार्थ सिद्धार्थ भी जाएगा। और कितने लोग बोले आपने? चार लोग हैं फिनाले में।
नहीं, कौन जा सकता है, मतलब अभी खबरें हैं Aarti Singh और Siddharth Shukla.
ये दो तो कंफर्म है, ये दो तो कंफर्म है, सिद्धार्थ कंफर्म जाएंगे, और और जाने वाले दो चार जो लोग होंगे और जाएंगे, मतलब सिद्धार्थ और आरती तो जाएंगे जाएंगे, Shehnaz जा सकती है, आसिम का मुझे नहीं लगता लास्ट तक जाएगा।
अगर हम Shefali Jariwala की बात करें, कांटा गर्ल जो हैं, हमने देखा है कि अभी हाल ही में उन्होंने भी काफ़ी कुछ बोल दिया था आसिम को नल्ला, और काफ़ी सारा विवाद हुआ था।
जी।
उसके बाद पराग त्यागी जो उनके हस्बैंड हैं, उन्होंने उनको धमकी भी दी आसिम को कि नल्ला जो तू मुझे बोल रहा है वो मैं तुझे बिग बॉस के घर में आके बताऊंगा। तो उस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, बिग बॉस के घर से बाहर आके बताऊंगा, जब तू घर से बाहर आएगा तब बताऊंगा।
हाँ, हम्म, और अगर मौका मिला तो घर में आके ही बता दूंगा।
तो वो छोटी बात की है, इस तरह टेम्पर लूज़ नहीं करना चाहिए, यूज़ करना चाहिए। और किसी ने, आप घर में हो, घर में लड़ाई झगड़े होंगे ही, और अगर ऐसा लग रहा है भाई तो उनका शेफाली को बाहर बुला लो, और घर में रहेंगी तो इस तरह की चार बातें होंगी।
हम्म।
और कहते हैं वो ताली दोनों हाथों से ही बजती है, एक हाथ से नहीं बजती। तो ऐसा नहीं है कि शेफाली बोलने में कम है या पारा, वो, वो तो कम है ही नहीं।
हम्म।
वो मैं सोचता हूँ उसके घर वालों ने जो एक स्टोरी बताते थे ना, मेरे फादर मुझे यहाँ से छोड़ गए या ऐसा कुछ कर गए, ये वहाँ भी दिमाग खा जाता होगा बोल बोल के।
हम्म।
उन्होंने कहा भाई इसे बॉम्बे छोड़ाओ, इसमें इसे ये तो घर में भी इसने जीना आराम कर दिया, क्योंकि नेचर है वो, किसी जो नेचर है वो आप चेंज नहीं कर सकते।
हम्म।
बिग बॉस के घर में आके आप उस नेचर को कम कर सकते हो या ज़्यादा कर सकते हो, नेचर वही रहेगी।
हम्म।
आप नेचर के अगेंस्ट जा ही नहीं सकते कि अगर आप फनी नेचर के आदमी हो और घर में आके सारे दिन चुप बैठोगे, ऐसा हो ही नहीं सकता।
हम्म।
या आप बड़े शांत नेचर के आदमी हो, अब आप Bigg Boss, Bigg Boss house में आ चुके हो और वहाँ आकर आप कॉमेडी करने लग जाओ, जो आपकी नेचर नहीं है तो आप कर ही नहीं सकते। तो ये आसिम की नेचर है इस तरह की बोलने की। और चलो आप बोल रहे हो, बोलने में आपकी बात जायज़ हो चलो तब भी समझ में आता है, लेकिन हमारे यहाँ कहावत है कि पायल की इज्जत पैरों में इसलिए है क्योंकि आवाज़ बहुत करती है, और जो हार होता है वो गले में पहना जाता है क्योंकि बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करता।
हम्म।
तो बोलता बहुत है और बोलने में भी जायज़ नहीं बोलता।
आशुतोष जी, जाते जाते हम बात कर लेते हैं किचन वाला मसला क्या है एक्चुअली, क्योंकि आप उस घर में रह चुके हैं, हम भी थोड़ा सा जानना चाहते हैं किचन को लेकर इतने मुद्दे क्यों होते हैं?
देखो, अगर पेट भरे हुए होंगे तो कभी कोई लड़ाई नहीं होगी, और कहते हैं भूखे पेट भजन नहीं होता गोपाला, एक कहावत है। तो लड़ाई अक्सर किचन से शुरू होती है। और कहते हैं कि हस्बैंड को अगर अपने हस्बैंड को खुश रखना है, ये कहावत है ना, उसको खाना अच्छा दो तो शांत रहेगा।
हर
तो बेसिक लड़ाई ही तो रोटी से शुरू होती है। और किचन वहाँ पर, एक तो अपने घर में देखो, हमारे घर में एक लीडर होता है भाई, या तो पापा होंगे और अगर डोमिनेटिंग होगी तो मम्मी घर की लीडर होंगी।
हम्म।
उस घर में झगड़े होते हैं।
हम्म।
ये घर ऐसा है कि इस घर में सारे ही लीडर हैं, कोई किसी की सुनेगा क्यों।
हम्म।
और जब अपने ब्लड रिलेशन में अपने घर के अंदर झगड़े हो जाते हैं, जहां घर का एक लीडर है, तो इस घर का आप हालत सोचो कि इस घर में ना तो कोई ब्लड रिलेशन है, ना कोई एक लीडर है, पूरा घर लीडर है, कोई किसी को कुछ भी बोल सकता है, कोई कहने सुनने वाला नहीं है। तो वहाँ झगड़े होना तो जायज़ बात है। और किचन के अंदर तूने मेरा ये नहीं बनाया, मेरा वो नहीं आया, तू ये नहीं बना के देती, तू ऐसा नहीं, सबके टेस्ट अलग, सबके स्वाद अलग, किसी को वेज खाना है, किसी को नॉन वेज खाना है, किसी को कुछ खाना है, किसी को उस टाइम चाहिए, किसी को कॉफ़ी चाहिए, किसी को ब्रेड जैम चाहिए, किसी को कुछ और चाहिए।
हाँ। हम्म। <laughs>
तो वहाँ खाने पर झगड़े होंगे क्योंकि किचन किसी के हाथ में भी होता है। वो कहती है मैं तुम्हारे बाप की नौकर नहीं हूँ, मैं बना के दे रही हूँ, यही दे रही हूँ तो यही खा लो।
हाँ। हम्म।
तो किचन से बेसिकली झगड़ों की उत्पत्ति किचन से ही होती है। <clears throat> बस ये कहूँगा भाई, सलमान भाई भी आए थे, घर के अंदर किचन और टॉयलेट दोनों चीज़ें साफ़ होनी चाहिए क्योंकि बीमारियाँ सिर्फ यहीं से आती हैं। तो हमारे दर्शक जो सुन भी रहे हो वो उनको भी कहूँगा कि अपने किचन और टॉयलेट साफ़ रखें। एक बहुत बड़े नेता हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उन्होंने ये कहा था कि भैया मैं किसी आदमी के करीब नहीं जाता, और जब मैं करीब जाता हूँ तो मैं उसके घर ज़रूर जाता हूँ, और जब उसके घर जाता हूँ तो उसके टॉयलेट में ज़रूर जाता हूँ।
हम्म।
अगर उसका टॉयलेट गंदा होता है तो मैं उससे दूरी तभी से बनानी शुरू कर देता हूँ।
हाँ।
टॉयलेट अगर उसका साफ है तो मेरे वो और करीब आ जाता है।
बिल्कुल, ये कह, कही जा रही बात है कि अगर किसी के घर का किचन या फिर रसोई घर साफ ना हो तो वो इंसान ही साफ।
चलो किचन में, किचन में नहीं जा पाएगा कोई आदमी बाहर से आया है, टॉयलेट जरूर जाता है तो उसको साफ रखें, वो ज़रूरी होता है, वहीं से बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं घर में।
हम्म हम्म। Thank you Ashutosh ji, आप हमारे साथ आज आपने एक्सक्लूसिव इंटरव्यू दिया।
जय जय राम,
वेल गाइस, हम आपके लिए बिग बॉस से जुड़ी तमाम खबरें लाते रहेंगे, आप हमारे साथ बने रहिए।
thank you.